जय हिंद दोस्तों, एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से SSC CPO के ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो चुके हैं। इस वीडियो में आपको step by step complete online form fill up करने का प्रोसेस दिखाऊंगा, कैसे अपना ऑनलाइन फॉर्म आपको फिलअप करना है बिना किसी गलती के। इसके लिए ऑल इंडिया कैंडिडेट हो अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको रजिस्ट्रेशन से प्रिंट तक का कंप्लीट प्रोसेस दिखाऊंगा। सिर्फ आपसे रिक्वेस्ट, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें, वीडियो को स्किप मत करें बिल्कुल भी, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे पॉइंट दिए गए हैं जिनको जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें। उससे पहले मैं आपको कुछ इसमें बेसिक जानकारी दे दूं, जैसे कि एसएससी की ओर से सब इंस्पेक्टर की सीपीओ की वैकेंसी निकाल दी गई है, जिसमें आप Delhi police, CRPF, CISF, BSF, ITBP, SSB में सब इंस्पेक्टर आप बन सकते हैं। और देखिए जो वैकेंसियाँ रखी गई उनतालीस सौ साठ वैकेंसी रखी गई है। सैलरी की बात करें पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक आपको सैलरी मिलेगी। लेवल सिक्स की आपको इसमें सैलरी मिलेगी। जॉब लोकेशन की बात करें ऑल इंडिया में जॉब लोकेशन रखी गई है। लास्ट डेट की बात करें तीस अगस्त दो हज़ार बाईस लास्ट डेट रखी गई है। तीस अगस्त दो हज़ार बाईस से पहले सभी को अप्लाई कर लेना है। ऑनलाइन तरीके से आपने अप्लाई करना, जिसे मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाऊंगा। ये ऑफिशियल वेबसाइट दी गई, इस पर भी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और मैंने आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दे दिया है, वहाँ से आप टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको हर गवर्नमेंट जॉब की जानकारी का अपडेट दी जाती है, इसलिए आप टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये फ़ीस है। एससी एसटी के लिए कोई फ़ीस नहीं रखेगी, फ़ीस आपको ऑनलाइन ही पे करनी इसके लिए। देखिए फॉर्म है जो आपके आज से ही शुरू हो चुके हैं, दस जून दस अगस्त से फॉर्म शुरू हो चुके हैं, तीस अगस्त दो हज़ार बाईस लास्ट डेट रखी गई है। और जो टायर वन होगा एग्जाम आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, नवंबर दो हज़ार बाईस में एग्जाम होगा। एज की बात करें, एज जो रखी गई आपकी बीस से पच्चीस साल इसमें आपकी एज और रखी गई है। एक जनवरी दो हज़ार बाईस से आपकी एज और काउंट इसमें की जाएगी। वैकेंसी देख सकते हैं आप, उनतालीस सौ साठ वैकेंसी रखी गई। क्वालिफिकेशन आपने ग्रेजुएशन पास कर रखी है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। देखिए इसमें जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस रखा गया है, पहले इसमें आपका सीबीटी रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद आपका फिजिकल होगा, उसके बाद टायर टू होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, मेडिकल होगा, उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। एग्जाम पैटर्न की बात करें, ये एग्जाम पैटर्न रहेगा आपका टायर वन का दो सौ नंबर का एग्जाम होगा, दो सौ मार्क्स का होगा, दो सौ क्वेश्चन होंगे। और टायर टू की बात करें दो सौ क्वेश्चन होंगे, दो सौ नंबर का एग्जाम होगा, इंग्लिश लैंग्वेज का एग्जाम होगा। अब मैं आपको अप्लाई ऑनलाइन करके दिखाता हूँ कैसे अपना ऑनलाइन फॉर्म आपको फिलअप करना है। देखिए ये नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों पे मिल जाएगा। अब मैं आपको अप्लाई ऑनलाइन करके दिखाता हूँ। देखिए ये मैंने एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर रखी है, इसका डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। अगर आपका एसएससी की वेबसाइट पर पहले से अकाउंट है तो यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और पासवर्ड डालेंगे, और ये जो कैप्चा दिया गया है यहाँ पर फिलअप करना है और लॉगिन पर आपको क्लिक करना है। अगर एसएससी की वेबसाइट पर आपका पहले से अकाउंट नहीं है तो यहाँ से आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है।
जैसे ही आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर अपनी बेसिक डिटेल आपको डालनी है। यहाँ पर देखिए आपको अपनी बेसिक डिटेल अच्छे से फिलअप करनी है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कैसे अपनी बेसिक डिटेल आपको फिलअप करनी है। आप बाद में इसमें कोई एडिट नहीं कर पाएंगे, इसलिए आप सभी जानकारी को अच्छे से फिलअप करेंगे। देखिए उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। आपसे रिक्वेस्ट, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें। देखिए यहाँ पर पहले पॉइंट में आपसे पूछा गया है do you have Aadhaar card. अगर आपके पास आधार कार्ड है तो यहाँ पर यस करेंगे। यस करने के बाद यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर डालना है आपको। आधार कार्ड नंबर को आप वेरीफाई करेंगे। अगर आपके पास आधार कार्ड नंबर नहीं है तो आप नो पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही नो पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से आप और कोई आईडी है जो अपने अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैंने ड्राइविंग लाइसेंस यहाँ पर सेलेक्ट कर लिए हैं। यहाँ पर अपना ड्राइविंग लाइसेंस का आपको नंबर डालना है। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर अपना नाम डालना है। जो भी टेंथ क्लास की मार्कशीट में वही नाम यहाँ पर आपको फिलअप करना है। अपने नाम के आगे आपको कोई भी मिस्टर मिसिज ऐसा कुछ नहीं लगाना है, सिर्फ आपको नाम डालना है। नाम को आप दोबारा से वेरीफाई करेंगे। यहाँ पर अगर अपने नाम आपको चेंज, अपना नाम आपने चेंज किया है तो यस पर क्लिक करके यहाँ पर आप डाल सकते हैं। अगर नहीं चेंज किया तो आप नो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपने फादर का नाम डालना है। फादर के नाम के आगे आपको मिस्टर मिसिज श्रीमान ऐसा कुछ नहीं लगाना, सिर्फ आपको नाम नाम डालना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर अपने फादर का नाम आप वेरीफाई करेंगे। उसके बाद अपनी मदर का नाम डालना है। मदर के नाम के आगे आपको मिसिज मिस्टर ऐसा कुछ नहीं लगाना, सिर्फ आपको नाम नाम डालना है। उसके बाद मदर के नेम को आपको वेरीफाई करना है। उसके बाद यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है। टेंथ क्लास की जो मार्कशीट में है वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको फिलअप करनी है। उसके बाद आप डेट ऑफ बर्थ को वेरीफाई करेंगे दोबारा से। उसके बाद टेंथ क्लास की डिटेल आपको डालनी है, किस बोर्ड से आपने टेंथ क्लास पास की अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। आप दोबारा से सेलेक्ट करेंगे अपने बोर्ड को। उसके बाद टेंथ क्लास का रोल नंबर यहाँ पर डालना है आपको। रोल नंबर को आप दोबारा से वेरीफाई करेंगे। उसके बाद यहाँ से किस ईयर आपने टेंथ क्लास पास की है वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोबारा से आप सेलेक्ट करेंगे किस ईयर आपने टेंथ क्लास पास की है। उसके बाद जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे, मेल फीमेल जो भी है दोनों कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे, वेरीफाई करेंगे। उसके बाद आप हायर क्वालिफिकेशन क्या कर रखी है, आपने प्लस टू पास कर रखी है, टेंथ क्लास पास कर रखी है, तो ये अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं आप। उसके बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है, वह मोबाइल नंबर को आप दोबारा से वेरीफाई करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डालनी है, ईमेल आईडी को आप दोबारा से वेरीफाई करेंगे। उसके बाद परमानेंट जो स्टेट आपकी वो यहाँ से अपने अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको सेव पर क्लिक करना है। देखिए जैसे ही आप सेव करते हैं उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन वो सक्सेसफुली हो चुका है। देखिए ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, आप इसे नोट कर लेंगे। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक करना है। जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे, देखिए जो आपने मोबाइल नंबर दिया है और ईमेल आईडी दी है उस पर आपके पासवर्ड वो सेंड किया गया है। यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और यहाँ पर आपको पासवर्ड डाल देना है। उसके बाद ये जो आपको कैप्चा दिया गया है, ये यहाँ पर कैप्चा दिया गया है, यहाँ पर डालना है और लॉगिन पर आपको क्लिक करना है। देखिए जैसे ही आप लॉगिन करते हैं उसके बाद यहाँ से आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी और आपका रजिस्ट्रेशन दिखा देगा। यहाँ पर आपको ओल्ड पासवर्ड डालना है जो आपके पास सेंड किया गया है। उसके बाद आप न्यू पासवर्ड बनाएंगे। यहाँ पर न्यू पासवर्ड को आप दोबारा से कंफर्म करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको सबमिट पर क्लिक करना है।
देखिए, जैसे ही आप सबमिट करते हैं उसके बाद आपका पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो चुका है। उसके बाद यहाँ से आपको क्लोज पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लोज पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और जो आपने न्यू पासवर्ड बनाया है यहाँ पर डालना है आपको। उसके बाद यह जो आपको कैप्चा दिया गया है यहाँ पर डालना है और लॉगिन पर आपको क्लिक करना है। देखिए, जैसे ही आप लॉगिन करते हैं उसके बाद आपकी प्रोफाइल ओपन हो जाती है। यहाँ पर आप देखिए sub inspector Delhi police CRPO के आपके फॉर्म है ये। उसके बाद यहाँ से आपको अप्लाई पर क्लिक करना है। जैसे ही अप्लाई पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद थोड़ा आपको वेट करना है। उसके बाद आपकी कंप्लीट डिटेल आपको दिखा देता है, जैसे कि आपका नाम, आपके फादर का नाम, आपकी मदर नेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद आपका क्या, आपकी कैटेगरी, जो जो टेंथ क्लास की क्वालिफिकेशन, इन सभी डिटेल को आप अच्छे से वेरीफाई कर लेंगे। जो आपने शुरू में जो आपने रजिस्ट्रेशन के वक्त डाली थी उस सभी डिटेल को आप अच्छे से वेरीफाई कर लेंगे। अगर आप डिपार्टमेंटल हैं तो यस नो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आप कर सकते हैं। जैसे ही आप यस नो करते हैं उसके बाद एनसीसी सर्टिफिकेट आपके पास, यस नो अपने अकॉर्डिंग करेंगे आप। उसके बाद नीचे आएंगे, आपने इससे जो क्वालिफिकेशन कर रखी है यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। उसके बाद अपने एग्जाम सेंटर की प्रेफरेंस आपको डालनी है, जहाँ पर आप एग्जाम सेंटर देना चाहते हैं। तीन एग्जाम सेंटर आपको चूज करने हैं तो अपने अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर लेंगे। नहीं, उसके बाद एक्स सर्विसमैन है तो यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं आप। उसके बाद नीचे आना आपको, यहाँ पर सभी ऑप्शन आपके ऑफ हो जाते हैं। उसके बाद आपको एज रिलैक्सेशन चाहिए तो यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। यस करके आप यहाँ पर अपनी कैटेगरी और डाल देंगे। उसके बाद हायर क्वालिफिकेशन आपके पास क्या है अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। जो भी आपके पास हायर क्वालिफिकेशन है, जैसे मैंने बीए डाल दी है। उसके बाद यहाँ से अपनी क्वालिफिकेशन की डिटेल आपने ग्रेजुएशन डाल देनी है। उसके बाद स्टेटस यहाँ से पर आप सेलेक्ट कर लेंगे, पास अपेयर जो भी है। उसके बाद यहाँ से किस ईयर जो की है वो आपने यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे, जिस ईयर आपने ग्रेजुएशन पास की है। स्टेट बोर्ड यहाँ पर आप स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे, जिस भी स्टेट बोर्ड से आपने की है। उसके बाद यहाँ से अपना बोर्ड आपको सिलेक्ट कर लेना, जिस भी बोर्ड से आपने कर रखी है, यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना रोल नंबर डाल देंगे, परसेंटेज डाल देंगे। उसके बाद नीचे आना आपको, यहाँ पर आप जो इसे आप यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं अपॉर्चुनिटी के लिए। उसके बाद आपका एड्रेस आपको दिखा देगा। उसके बाद यहाँ पर अपना फ़ोटो आपको अपलोड करना है। मैक्सिमम साइज है इसका बीस से पचास के भी रखा गया है। दस मई से पहले अपना फ़ोटो यहाँ पर अपलोड नहीं करना आपको। उसके बाद सिग्नेचर अपलोड करेंगे, मैक्सिमम साइज दस से बीस के भी रखा गया है। उसके बाद यस पर आपको क्लिक करना और यहाँ से I agree पर क्लिक करना है और ये जो कैप्चा दिया गया यहाँ पर फिलअप करेंगे। उसके बाद आपको प्रीव्यू पर क्लिक करना है। देखिए, उसके बाद जैसे ही आप प्रीव्यू पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपके फॉर्म का आपको प्रीव्यू दिखा देता है। सभी डिटेल को आप अच्छे से वेरीफाई कर लेंगे, क्योंकि इसके बाद आप कोई एडिट नहीं कर पाएंगे, इसलिए सभी जानकारी को अच्छे से वेरीफाई कर लें आप। क्वालिफिकेशन आप चेक कर लेंगे, एड्रेस अपना वेरीफाई कर लेंगे, अपने फोटो सिग्नेचर वेरीफाई करेंगे। यहाँ पर आपको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आप कोई वेरीफाई एडिट इसमें नहीं करेंगे, कुछ भी एडिट करना तो यहीं से एडिट और मॉडिफाई पर क्लिक करके आप एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर सबमिट करने के बाद आप इसमें कोई एडिट नहीं कर पाएंगे। देखिए, जैसे ही आप सबमिट कर देते हैं उसके बाद यहीं से अपना प्रिंट आउट निकाल लेंगे, अपने पास रख लेंगे। ऐसे अपना ऑनलाइन फॉर्म आपको फिलअप करना है बिना किसी गलती के।